नमस्कार मित्रूं सब्सक्राइब कीजिए आपकी दैनिक राशिफल चैनल को जैसनी देव दोस्तों स्वागत है आपकी दैनिक राशिफल में आज का दैनिक राशिफल राशिफल 20 अपरेल 2024 20 अप्रेल का राशिफल आज व्रिश्चिक राशी के लोगों को मिल सकती है तनाव से राहत और एक्स्ट्रा इंकम होने के भी योग बन रहे हैं 20 अप्रेल शनिवार के ग्रह नक्षत द्रुव नाम का शुब योग बना रहे हैं जिससे व्रिश्च राशी के लोगों को सितारों का साथ मिलेगा व्रिश्चिक राशी के लोगों को तनाव से राहत मिलेगी एक्स्ट्रा इंकम होने की भी संभावना है धनू राशी वालों का मनचाहा काम पूरा हो सकता है मकर राशी वालों को किसमत का साथ मिलेगा कुम राशी वालों को नौकरी में ट्रांसफर संबंधी अच्छी खबर मिल सकती है मीन राशी वालों को किस्मत का साथ मिल सकता है इनके अलावा बाकी राशी वालों के लिए मिला जुला दिन रहेगा बीस अप्रेल का राशीफल, शनीवार का पंचांग, शुब मुहूर्त और राहुकाल का समय राशीफल से पहले आज का पंचांग इस प्रकार है बीस अप्रेल दो हजार चॉबीस का दैनिक पंचांग आज का पंचांग 20 अप्रल 2024 को चैत्र माह के शुक्ल पक्ष की द्वादशी तिथी है इस तिथी पर पूर्वा फालगुनी नक्षत्र और ध्रुव योग का सयोग रहेगा दिन के शुब मुहूरत की बात करें तो शनिवार को अभिजीत मुहूरत 11 बज के 56 मिनट तक है रहुका 9 बज के 6 मिनट 10 बज के 43 मिनट तक रहेगा चंद्रमा कन्या राशी में मौजूद रहेंगे 20 अप्रल, शनिवार के मुताबिक 12 राशियों के लिए कुछ ऐसा रहेगा दिन वीडियो को देखें, लाइक, कमेंट और शेयर करें कमेंट करके आप अपना सुझाव हमें जरूर लिखें मेश पॉजिटिव आज परिवार की व्यवस्था को उच्चित बनाए रखने के लिए कुछ महत्वपूर्ण नियम बनाएंगे और सफल भी रहेंगे घर के किसी सदस्य के विवाह को लेकर मांगलिक कार्य संबंधी योजनाएं बनेंगी ओनलाइन शॉपिंग भी रहेगी नेगेटिव कभी कभी लापरवाही के वज़े से कुछ लोगों को परेशानी भी हो जाती है अपने स्वभाव तथा विचारों को सकारात्मक बना कर रखें युवा वर्ग बेकार की गते विधियों में समय नश्टना करके अपने करिय संबंधी योजनाओं पर ध्यान दें समय का उचित प्रबंधन करना जरूरी है व्यव साय अन्य गते विधियों में व्यस्तता के चलते बिजनेस पर ध्यान नहीं दे पाएंगे फिर भी काम चलता रहेगा जमीन जायदाग संबंधी के मामले में फैसले लेने से पहले किसी अनुभवी से सलाह जरूर ले लव पती पत्नी दोनों ही व्यस्तता की वज़े से घर पर समय नहीं दे पाएंगे परंतु पारिवारिक सदस्यों के सहयोग से अनुकूल महौल बना रहेगा स्वास्थ्य वर्तमान वातावरन से अपना बचाव रखने के लिए दिंचर्या और खानपान संबंधी आदतों को एकदम व्यवस्तित रखें भाग्यशाली रंग सफेद, भाग्यशाली अंक तीन, व्रिश पॉजिटिव ग्रह गोचर बहुत अनुकूल है घर के नवीनी करन अथवार अख्रकाव संबंधी योजनाय बनेंगी साथ ही इस समय महत्वपूर्ण प्रोजेक्ट पर पैसा लगाना भाविश्य में बहुत अधेग फाइदेमन साबित होगा इसलिए कार्या पर गंबीर्ता से विचार करें नेगेटिव आपका व्यक्तिगत कारियों में व्यस्त रहने की वजह से आपके कुछ मित्र गण या नजदी की लोग नाराज हो सकते हैं सामाजिक भी बनना जरूरी है अपने महत्वपूर्ण कागजातों को संभाल कर रखें इस समय उनके खोने या भूलने की स्थिती बन रही है व्यवसाय व्यवसाय में मारकेटिंग तथा मीडिया से संबंधित गतेविदियां गती में आएंगी पिछले कुछ समय से आपने व्यवसाय में जो बदलाव किये हैं उसका उचित परिनाम मिलेगा सिर्फ अपनी कार्यक्षमता और अपने निर्णियों पर ही विश्वास रखें ओफिस में व्यवस्थित महौल रहेगा लव परिवार वालों के आपसी सामन जस्य से संबंधों में निकटता आएगी प्रेम संबंधों में भी मर्यादा और संबान बनाए रखें स्वास्थय शारीरिक और मानसिक ठकान रह सकती है नकारात्मक विचारों को ना उपजने दे भाग्यशाली रंगलाल, भाग्यशाली अंक्छे मिथून पॉजिटिव अपने किसी का सपने को साकार करने का बहतर समय चल रहा है उर्जावान और सकारात्मक रहे कुछ समय प्रकृति के सानिध्य में अथवा किसी आध्यात्मिक स्थल पर जरूर व्यतीत करें इससे आपका मनोबल बढ़ेगा खुद को तनावमुक्त महसूस करेंगे नेगेटिव वाद विवाद जैसे मामलों में आवेश में आने के बजाए धैर्य और सयम से परिस्थितियों को सुझाने का प्रयास करें कोई दुखद समाचार मिलने से मन कुछ उदास भी रहेगा अपनी मन स्थिते पर नियंत्रन रखना जरूरी है प्रानायाम योगा करना उत्तम है व्यवसाय बिजनेस की व्यवस्था को लेकर कोई योजना है तो उस पर काम करने के लिए अनुकूल समय है शेर और स्टॉक मार्केट के कामों में सावधानी रखें लव पारिवारिक वतावरन सुखद और शांती से परिपूर्ण रहेगा किसी पुराने मित्र के मिलने से मन प्रफुलित रहेगा स्वास्थय नियमित रूप से व्यायाम और योगा पर ध्यान दें अपनी दिन्चर्या और खान पान संतुलित रखें भाग्यशाली रंगपीला, भाग्यशाली अंगछे, कर्क पॉजिटिव पिछले कुछ समय से चल रही स्वास्थय संबंधी समस्या से राहत मिलने पर आपको अपने अंदर मानसिक शांती वभर पूर उर्जा महसूस होगी किसी अनुभवी व्यक्ती का मार्ग दर्शन भी मिलेगा, आपकी सफलता का कोई द्वार खुलने वाला है, जिससे आपकी कोई चिंता भी दूर होगी नेगेटिव कोई भी विप्रीत परिस्थिती बनने पर गुस्से और आवेश में आने से बचे और अपने इमोशन्स पर काबू रखें किसी भी प्रकार के नए निवेश को फिलहाल टाल दें, क्यूंकि धन संबंधी कुछ नुकसान दायक स्थितियां प्रतीत हो रही हैं व्यवसाए नौकरी और बिजनेस में आपका प्रभाव बढ़ेगा, हालांकि आप ज्यादा समय नहीं दे पाएंगे, लिकिन कर्मचारियों के साथ अच्छा तालमेल रखने से काम समय पर पूरे होते जाएंगे इस समय मारकेटिंग संबंधी कामों पर भी ध्यान दे, नौकरी पेशा लोगों पर काम को लेकर अधेकारियों का रहेगा, लव पारिवारिक वातावरन खुशनुमा रहेगा, नजदी की व्यक्तियों के साथ कोई मेल मिलाप करने का मौका मिलेगा, स्वास्थ्य नेगेटिव आर्थे क्योजनाओं को फली भूत करने का उच्चित समय है, समय रहते बिगरे हुए संबंधों को सुधार लें, ये संबंध आपके लिए फायदेमंद होने वाले हैं, फोन या इमेल द्वारा आज कोई महत्वपून सूचना मिलेगी, जोकी बहुती दायक साबित होगी, नेगेटिव गैर जरूरी खर्चों पर काबू रखे तथा उच्चित बजट बना कर चलें, किसी पारिवारिक मसले को लेकर भाई बहनों के साथ कहा सुनी हो सकती हैं, किसी भी अनिर्ण्य की स्थिती में घर के बुजूर्गों की सलाह अवश्य लें, व्यवसाय इंकम सामान्य रहेगी, बिजनेस में आलस्य और लापर वही ना करें, किसी संपर्क सूत्र द्वारा उचित ओड़बी मिल सकता है, सरकारी सेवारत लोग अतिरिक्व कार्यभार के वज़े से तनाव में रहेंगे, लव दामपत्य जीवन में मधूर्ता रहेगी किसी विपरीत लिंगी मित्र की अचानक मिलने से आश्चर्य जनक प्रसन्नता महसूस होगी, स्वास्थय मन में नकारात्मक तहावी रहेगी, मेडिटेशन और योगा पर कुछ समय अवश्य लगाएं, तथा पॉजिटिव रहे, भाग्या शाली रंगहरा, भाग्या शाली कन्या पॉजिटिव घर के किसी सदस्य के विवा संबंदी बहतर रिष्टा आने की संभावना है, मोबाइल अथवा इमेल द्वारा कोई महत्वपूर्ण सूचना मिलेगी, उसे बिलकुल भी नजर अंदाज ना करें, मनोरन जक कारियों में भी सुख़द समय व्यतीत होग नेगेटिव प्रतिद्वंद्वियों की गतिविधियों को नजर अंदाज ना करें वरना आपकी मिहनत का श्रे कोई और ले सकता है, वक्त के अनुसार अपने स्वभाव में भी बदलाव लाना जरूरी है, अगर किसी के साथ कोई प्रोमिस किया है, तो उसे पूरा भी वश्य करें, व्यवसाय व्यवसायक कार्य प्रनाली को और अधिक बहतर बनाने का प्रयास करें, कार्य स्थल पर किसी परोसी से लड़ाई जगरे की स्थिती बन रही है, कुछ कानूनी अथ्वा निवेश संबंधी जटिलताओं का भी सामना करना पड़ सकता है, नौकरी प संबंधों को भी पारिवारिक स्वीकृती मिल सकती है, स्वास्थय ब्लड प्रेश, डाइबिटीज जैसी बीमारियों के प्रती लापर वही बिल्कुल ना बरतें, अपनी व्यवस्थित दिन्चर्या रखे तथा तथा उच्छ तेलाज है, भाग्यशाली रंग बैंगनी, भाग्यशाली अंग तीन, तुला पॉजिटिव कहीं भी पैसा लगाने से पहले उसकी वापसी सुनिश्चित करें, वरना मुश्किल में पढ़ सकते हैं, घर के नवीनी करन या सुधार जैसी योजनाय बनेंगी, किसी वास्तुविद के साथ आवश्य विचार विमर्ष कर अनावश्यक खर्चों में काबू पाने से आर्थिक स्थिती में उधार आएगा, नेगेटिव बुजुर्गों का मान सम्मान वा आदर बना कर रखें, उनका आशीरवाद व सहयोग आपके लिए भाग्यो दय दायक करेगा, अगर किसी से कोई प्रॉमिस किया है, तो उसे अवश्य निभाएं आपका मान सम्मान वर रुत्बा बना रहेगा, व्यवसाई कार्यस्थल पर अपनी उपस्थिती रखना अनिवार्य है, लापर वही से कर्मचारियों को नुकसान हो सकता है, फिलहाल किसी भी तरह की यातरा को आगे के लिए टाल दे, नौकरी पेशा ल बंधों के मामले में लकी रहेंगे, स्वास्थय गलत खानपान की वजह से पाचन क्रिया डिस्टब हो सकती हैं, उचित खानपान, ले, भाग्यशाली रंग के सरिया, भाग्यशाली अंकतीन, व्रिष्चिक पॉजिटिव अपनी दैनिक गतिविधियों में कुछ नयापन इससे माहौल सुखद बनेगा, कुछ समय से चल रही किसी चिंता अथ्वा तनाव से आज कुछ राहत मिलेगी, इस समय अतिरिक ताई की प्राप्ती के भी योग बन रहे हैं, कुछ समय मौज मस्ती के लिए भी निकाल लेंगे, नेगेटिव किसी मित्र अथ्वा समबंदी क की व्यक्तिगत समस्या को लेकर परेशान रहेंगे, परन्तु आपका हस्तक्षेप और सुझाव से उच्चित समाधान भी मिल सकता है, बातचीत करते समय शब्दों के चयन पर बहुत अधिक ध्यान रखें, व्यवसाए व्यवसाइक स्थल का महौल शांतिपूर्ण बना र सरकारी सेवारत व्यक्तियों का अपने डिपार्टमेंट में दबदबा बना रहेगा, लव घर में सदस्यों का अपने अपने कारियों के प्रती समर्पन आपकी जिम्मेदारियों को कम करेगा, लव पार्टन को कुछ उपहार अवश्य दें, स्वास्थे नजला, जुकोम जैसी समस्या बढ़ सकती है, मौसम तथा दूशित वातावरन से अपना उच्चित बचाव रखें, भाग्यशाली रंगास्मानी, भाग्यशाली अनकार्ट, धनू पॉजिटिव आज अचानक ही कोई मनोनुकूल काम हो जाने से मानसिक और शारीरिक रूप से स्वस्थ और प्रसन महसूस करेंगे, तथा अपने पारिवारिक और व्यवसाइक जिम्मेदारियों को भी बखूबी निभाने में सक्षम रहेंगे, विद्यार्थियों की किसी सबजेक्ट को लेकर चल रही समस्या हल होगी, नेगेटिव व्यक्तिगत कारियों के अलावा सामाजिक गते गते विद्यों पर भी ध्यान देना जरूरी है, अपना संपर्क दाइरा विस्तरित रखें, कोई भी महत्वपूर्ण निर्नए लेते समय परिवार जनों की भी सहमती लेना जरूरी है, इससे निश्चित आपको बहतर सलाह भी मिलेगी, व्यवसाए व्यवसाए में क्रिया शीर्ता बनी रहेगी, जिससे गते विदियां बहतर तरीके से व्यवस्थित होती जाएंगी, जरूरी कागजात और फाइले संभाल कर रखें, ओफिस में किसी गलती की वज़य से अपमानित होना पड़ सकता है, सचेत रहें, लव घर परिवार में खुशनुमा और सामंज सदस्य पूर्ण वातावरन रहेगा, किसी अविवाहित सदस्य के विवाह संबंधी उचित रिष्टा भी आ सकता है, स्वास्थ्य स्वास्थ्य से संबंधित कोई भी चिंता करने जैसी कोई बात नहीं है, सिर्फ दिंचर्या संतुलित रखें, और मौसम के अनुकूल आहा भाग्यशाली रंग के सरिया, भाग्यशाली अंकदो, मकर पॉजिटिव सामाजिक गतिविधियां बढ़ेंगी तथा जनसंपर्क भी बहतर होंगे, लक्ष को हासिल करने का शुब समय है, आपकी योग्यतावा काबिलियत खुल कर लोगों के सामने आएगी, आपकी उद्व उत्तेजना पर काबू बना कर रखें, तथा धैर्य और सयम से काम ले, वरिष्ट परिजनों को हर हाल में खुश रखने का प्रयास करें, व्यवसाय भाग्या महर्बान रहेगा, कार्यक्षेत्र में आपकी कार्यप्रनाली बहुत ही उत्तम तरीके से रहेगी जिसस स्त्रोतों से आये संभाव है, लव बड़े बुजूर्गों के प्रती सेवा भाव और देखभाल आपके पारिवारिक जीवन में सौभाग्या लाएगा, प्रेम प्रसंगों में भी प्रगार्ता आएगी, स्वास्थ्य वहन सावधानी से चलाएं तथा किसी भी तरह का जो करेंगे, और तनाव मुक्त होकर दिनचर्या पर फोकस भी कर पाएंगे, किसी समारों में जाने का आफसर प्राप्त होगा तथा किसी महत्वपूर्ण व्यक्ति से मुलाकात आपके लिए लाबदायक साबित होगी, नेगेटिव व्यवहार में समय अनुसार लचीलापन ला उचित समय का इंतजार करें, व्यवसाए व्यवसाएक गते विधियों में निवेश करने संबंधी योजनाय बनेंगी, जोकी भविश्य में बहुत ही लाबदायक साबित होगा, नौकरी पीशा व्यक्तियों को स्थानांतरन संबंधी कोई खुशखबरी मिल सकती है तथा अधिकारी वर्ग से भी संबंध और अधिक मधूर बनेंगे, लव पती पतनी के बीच कुछ तक्रार रहेगी, जिसको आपस में ही बैठ कर सुझाने से संबंध पुनम मधूर हो जाएंगे, स्वास्थे नसों में खीचाव की वज़े से दर्द जैसी स्थिती रहेगी, व् बहतर समय का उचित सहयोग करें, किसी खास आयोजन अथ्वा गेट टूगेदर संबंधी गतिविधियों में आपके विचारों को प्राथमिकता मिलेगी, और किसी खास कार्य संबंधी योजना की बनेगी, नेगेटिव किसी भी फाइनेंस संबंधित गतिविधी में बहु सावधानी बरतें, व्यवसाय कारोबारी गतिविधियों में और अधिक सुधार आएगा, युवाओं को अपने करिय संबंधी कोई नया अवसर हासिल होगा, जिससे उनका आत्म विश्वास बढ़ेगा, मल्टीनेशनल कंपनी में काम करने वाले व्यक्ति अपने प्रोजे स्वास्थ्य स्वास्थ्य के प्रती सजग बने रहना भी जरूरी है, व्यवस्थित दिन्चर्या और खान-पान से आप कई परेशानियों से राहत पा सकते हैं भाग्य शाली रांग औरंज, भाग्य शाली अनकाठ, शनिवार का राशिफल, कन्या धनू राशी के लोग नए परिचित से सतर्क रहें, तुला राशी के लोग पुरानी बाते भूल कर आगे बढ़ें जोतिश के सभी अलत्स और ट्रांडिंग खबरों के लिए आपकी राशिफल चैनल को सब्सक्राइब करें तथा अपने किसी भी विग्यापन के लिए हमारे चैनल से संपर्क करें आपका दिन शुभ हो अपना और अपने परिवार का ख्याल रखे धन्यवाद